पॉस बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरट सस्पे आफिस पहुची हमाचल प्रदेश की रहने वाली शाहिदा हुसेन के बयान पर आज उस वक्त संसनी फैल गई जब उसने मेरट के मीट कारोबारी आस महमद कुरेशी पर साड़े पांच करोड रूपिये के जूटे मकदमे में फसाने का आरोप लगाया दरवासल शाहिदा हुसेन ने बताया कि उसके पती विलायत हुसेन ह्माचल के रहने वाले एख मीट एक्स्पोर्टर हैं तीन साल पहले विलायत की मुलाकात आस महमद सभीक और दोनों की बीच मीट सप्लाइ को लेकर कağıंटर्ट रहा आसमहमद ने मीट सप्लाई की बात का हवाला देते हुए विलायत से ब्लैंक चेक लिए और कहा कि वह मीट सप्लाई कर देगा और मीट आज तक सप्लाई नहीं किया गया जबकि उसने ब्लैंक चेक रख लिए लेकिन वह उसकी बतकिस्मती से बांस हो गया जब चेक बाउंस का नोटिस विलायत के पास पहुँचा तो वह अपने भाई के साथ मेरट आया यहां आस महमद ने दोनों की खोब पिटाई की वे उन पर कई सारे मुकदमे कर डाले सुनिए शाहिदा हुसेन ने मीदिया को क्या जान का ले दी इसलिए तो उन्होंने वो किया देंग जलिया है कि मौन लेकिन थे लिए तो नंहीं चेकám स्टर रहे हैं कि हमें प्राइसया देना हैं और जुके केस में हमारे को सात आट यह में पछाए है और पिछले दो तीन साल से फोन पे धंकिया देते हैं घर पे आके धंकिया देते हैं मार पिटाई करने की कुछ के देते हैं बुढ़ने तक भेजते हैं मेरे घर पे सब्सक्राइब क्या कंडिशन है अब हमारी कोई जांच नहीं हो पार है हम चाहते हैं निश्पक्स जांच इस दौरान शाहिदा हुसेन की वकील भी SSP आफिस पहुंची जहां उन्होंने मीडिया को यह जानकारी दी इन्होंने बोला कि अगर तुम यहां फैर भी करने आओगी तो अगली बार तुम भी यहां पहुंचने पाओगी रास्ते में ही तुमको जान से मार देंगे मैंने शोर मचा दिया तब बहुत सारे लॉयर इखटता हुए उन्होंने तब इनको पकड़के पुलिस को सौपा पुलिस इंको पकड़के सिविल लाइन ठाना लेकर आई लेकिन वहां भी पुलिस वालों ने मुझे ही यह चीज कहके डराया कि यह बहुत बड़ा क्रिमिनल ह है और इसकी यहां बहुत अच्छी पैट है आप इससे केस लड़ने के लिए भी नहीं आपाऊगी यह आपको बारबार परिशान करेगा इसके आप केस रजिस्ट्र मत करवाईए इसलिए फिर मैंने यहां पर कंप्लेंट दी भी नहीं कि जब पहले ही पुलिस इतनी बायस है तो मैं कंप्लेंट दे कि यहां क्या करूं अब हालत यह है पीडित और अधिवक्ता दोनों इस आज मुहमत पुरेशी के डर में इस चक्तर में इसकी खिलाब कोई कारवाई नहीं हो पार है यह लिसाडी गेट शामनगर का रहने वाला है और अब इसने एक और प्रोड कि किया है आज मुहमत पुरेशी ने श्री राजिंदर कुमार जैन जी अपनी करवाने के लिए पिछले पांच महीने से पुलिस के पास जा रहे हैं जन सुनवाई पोटल पर अप्लिकेशन डाली समाधान दिवस में कप्तान साब को अप्लिकेशन दी उसके बावजूद श्र राज आज मुहमत पुरेशी के खिलाफ कोई पोई रिपोर्ट यहां की पुलिस दर्ज नहीं करती है लेकिन आज मुहमत पुरेशी जब भी किजी के खिलाफ कोई मुकदमा लिकवाना चाते है वो तुरंद अर्ज़ आज़ूद है आज आज अपतान साफ क्या उन से वेल्टमान अचाडमी रेल्वेरोड मेरा